हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग हिंदी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, जो कि आपके आने वाले सभी एग्जाम जिसमें हिंदी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उन सभी एग्जाम्स के लिए सारे क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। क्वेश्चन है, देश निकाला में कौन सा समास है? देश निकाला में अगर समास की बात की जाए तो इसमें तत्पुरुष समास है, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। देश निकाला का सामासिक विग्रह अगर देखें तो देश से निकाला, इस प्रकार इसका सामासिक विग्रह हो रहा है और जिसमें उत्तर पद प्रधान हो रहा है, और जिसमें उत्तर पद प्रधान होता है वहाँ पर तत्पुरुष समास होता है। बात करें द्विगु समास की, तो जिसमें पूर्व पद संख्यावाची हो और प्रधान हो वहाँ पर द्विगु समास होता है, और जहाँ पर अन्य पद प्रधान होता है जिस समास में वहाँ पर बहुव्रीहि समास होता है। अगला क्वेश्चन, हिंदी वर्णमाला में कौन से वर्ण हैं जो अर्धस्वर के अंतर्गत आते हैं? अर्धस्वर की अगर बात करें वर्णमाला में तो या और वा ये दो ऐसे वर्ण हैं जो अर्धस्वर के अंतर्गत आते हैं, इसलिए ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, ये और बी दोनों। अगला क्वेश्चन, दुर्जन शब्द का संधि विच्छेद होगा। बात करें दुर्जन शब्द के संधि विच्छेद की तो यहाँ पर ऑप्शन सी राइट होगा, दो धन जन, इस प्रकार इसका संधि विच्छेद होगा। और बात करें इसमें संधि कौन सी है तो इसमें विसर्ग संधि है। संधि भी कुल तीन प्रकार की होती है, जिसमें स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। दुर्जन ये विसर्ग संधि के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन, सिलाई में कौन सा प्रत्यय है? सिलाई में प्रत्यय की अगर बात करें तो सिलाई में आई प्रत्यय है। प्रत्यय वो होते हैं जो शब्द के पीछे लगते हैं और उपसर्ग जो होता है वो शब्द के आगे लगता है। और प्रत्यय की अगर बात करें तो हिंदी में प्रत्यय दो प्रकार के होते हैं, कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सा अशुद्ध शब्द है? बात करें अशुद्ध शब्द की तो इसमें सन्यासी जो लिखा हुआ है ऑप्शन ये, ये अशुद्ध शब्द है, जबकि उज्ज्वल भी शुद्ध है, कवित्री भी शुद्ध है और आशीर्वाद भी शुद्ध है, इसलिए ऑप्शन, क्योंकि अशुद्ध पूछा जा रहा है इसलिए ऑप्शन ये राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, गुणवाचक विशेषण के कितने भेद होते हैं? गुणवाचक विशेषण के कुल सात भेद होते हैं, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। विशेषण किसे कहते हैं? तो जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताता है उसे विशेषण कहते हैं, जिसमें से विशेषण चार प्रकार के होते हैं और उसमें भी जो गुणवाचक विशेषण होता है इसके सात भेद होते हैं। अगला क्वेश्चन, नीली साड़ी में कौन सा विशेषण है? ऑप्शन ए गुणवाचक विशेषण, ऑप्शन बी संख्यावाचक विशेषण, ऑप्शन सी परिमाणवाचक विशेषण या फिर ऑप्शन डी सार्वनामिक विशेषण। बात करें नीली साड़ी की तो साड़ी कैसी है? नीली है। यहाँ पर गुण को बताया जा रहा है तो ऑप्शन ये राइट हो जाएगा। ये गुणवाचक विशेषण के अंतर्गत आएगा, ऑप्शन ये राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, चीफ की दावत किसकी रचना है? चीफ की दावत की रचना की अगर बात की जाए तो ये भीष्म साहनी की रचना है, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। तितली, कंकाल, इरावती ये सभी रचनाएं जयशंकर प्रसाद जी की है। यामा की अगर बात करें तो महादेवी वर्मा जी की है, जो कि बहुत ही प्रसिद्ध रचना है। अगला क्वेश्चन, रसकलश किसकी रचना है? Option A Maithili Sharan Gupt, option B Hariaudh, option C Sumitranandan Pant या फिर ऑप्शन डी जयशंकर प्रसाद। बात करें रसकलश की तो ये हरिऔध जी की रचना है, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। पल्लव चिदम्बरा ये सुमित्रानंदन पंत जी की रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा व्यक्तिवाचक संज्ञा है? ऑप्शन ए गाय, option B Ganga, option C पहाड़ या फिर ऑप्शन डी आम। बात करें व्यक्तिवाचक संज्ञा की तो इसमें गंगा जो हो जाएगा ये व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आएगा, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। जहाँ पर व्यक्तिगत बात की जाए तो वहाँ पर व्यक्तिवाचक संज्ञा होता है। भूतकाल के कुल कितने भेद होते हैं? बात करें भूतकाल के भेदों की तो इसमें कुल छः भेद होते हैं, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। और काल कुल तीन प्रकार के होते हैं, जिसमें भूत, भविष्य और वर्तमान काल, ये तीन प्रकार के काल होते हैं, जिसमें भूतकाल छह प्रकार के होते हैं। वह बाजार जाता है वाक्य में क्रिया किस काल की है? वह बाजार जाता है तो इसमें सामान्य वर्तमान काल होगा, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, मगही किस भाषा की बोली है? बात करें मगही किस भाषा की बोली है तो ये बिहारी की है, ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वर संधि के कितने प्रकार होते हैं? बात करें स्वर संधि की तो पांच प्रकार के होते हैं, ऑप्शन ये राइट होगा, जिसमें दीर्घ संधि, वृद्ध संधि, यण संधि, गुण संधि और अयादि संधि, ये पांच प्रकार की संधि होती है जो कि स्वर संधि के अंतर्गत आती है। और संधि की बात करें तो कुल तीन प्रकार की होती है, जिसमें स्वर, व्यंजन और विसर्ग। अगला क्वेश्चन, हिंदी वर्णमाला में व्यंजन वर्णों की संख्या कितनी होती है? हिंदी वर्णमाला में व्यंजन वर्णों की संख्या की अगर बात करें तो कुल तैंतीस प्रकार के व्यंजन वर्ण होते हैं। स्वर ग्यारह प्रकार के होते हैं। और कुल वर्ण की अगर बात करें तो कुल वर्ण बावन होते हैं। दोस्तों, ये वीडियो कैसा लगा इसे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि जब भी कोई नई वीडियो इस चैनल पर अपलोड की जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। धन्यवाद।